हेलो एंड वेलकम टो रेस अकेडमी उफीशियल साथ श्रीयकाल सारयनों नमस्ते अदाब सो आज जापा सुप्रीम कोट आफ इंडिया बरे पढ़नागा जेडा के हरे एक अगजाम वास्ते बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक है एस टॉपिक तो आएं केलो भी जेड़ा मर्जी पेपर चाकलो जेड़े मर्जी लेवल दा पेपर चाकलो तो आणनू क्वेश्चन एथो मिल ही जाओगा सो एस सुप्रीम कोट नूँ अपपा एनी डेटेल दे विच पढ़ ले ना के आज तो बात वा डगवाई भी क्वेश्चन सुप्रीम कोट तो नहीं रुकना चाहिदा से चलो आप एनू पर देयां एदे आर्टीकल बारे जान धियां एदे इजिरिस्डिक्शन बारे जान धियां उनना सारे चीजा बदे जड़े अगजाम वास्तें तो अनू इंपरेट है सुप्रीम कोट So सब तो पहले किया कि Supreme Court दी पहले ता establishment कदो होई याद रख्यो Right. अचिछब 시청 नोग रहा हुए। राइट हो गया, सिद्धा सिद्धा question, किन्ने तो लेके किन्ने आर्टीकल तक अपा सुप्रीम कोट आफ इंडिया बारे पढ़ दिया, एकसो चौवी तो लेके एकसो ठाई तक, इस तो बाद एकसो संताली तक अपा की पढ़ दे जरिस्डिक्शना बारे पढ़ दिया, राइ आर्टीकल एकसो चौवी तो आनो सुप्रीम कोट दी सट्राक्चर बारे दास दागा, सट्राक्चर बारे दास दागा, हाँ जी, सुप्रीम कोट दी स्ट्राक्चर बारे दास दागा, सुप्रीम कोट दी स्ट्राक्चर दा मतलब, पहला पोएंट, पहला पोएंट, नंबर ओफ जजीज किनने नंबर ओफ जाज जोंदे नंबर ओफ जजीज दूसरा दूसरा उन्ना दी की हुंदिया पाई क्वालीफकेशन उन्ना दी की हुंदिया क्वालीफकेशन तीसरा उन्ना दी अपोईंटमेंट नू लेके के उन्ना दी के में हुं दिया, ओके, इस तो बाद उन्ना धी रमूवल नू लेके, के उन्ना नू रमूव के में कीता जा सकदा है, राइट है, सो एहें चीज़ा इंपॉर्टेंट बान दियांगे, याद रखना नंबर ओफ जजीज, क्वालिफकेशन, अपॉर्टमेंट, ते रमूवल लेके, जड़ा कोशा पाइदे बच पढ़ांगे, बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट, राइट होगा, सो एहें आर्टिकल चौवी है, याने के तो हन्नू सुप्रीम कोट दे गठ हन्नू दास दाला, राइट होगा, सो अपा आर्टिकल एक सो चौवी पढ़ देया, नंब चीफ जस्टीस दा मतलब किया, थेती प्लस एक, राइट, थेती प्लस एक, अच्छा, टोटल नंबर आफ जाज, किन्ने अपलाम, चौँती है, त्यती प्लस एक सो जाज का, त्यती भी होगा तो याद रहना महाराज यानि के, च tulव जस्टीस ऑफव इंडिया, याणि की 4 अंती नंबर अफ जाज जाते तेती तो आड़े जाज होगे and एक होगा तो आड़े चीफ जस्टिस अफ इंडिया सो एहे तुसी याद रखनागा टोटल नंबर अफ जाजिस राइट होगे जेकर तो अनू सर्फ कर ले जाज पुछे यान ता तुसी कहोंगे तेती जेकर टोटल नंबर अफ जाज जाज पुछे यान ता फिर तुसी कहोंगे तेती प्लास एक राइट कई वरी लिखा है ना ओनली जाजिस ता ओनली जाजिस दा कैन दा मतलब हो कहना चौंदा तो अनू के ओनली जाजिस पर सुप्रीम कोड दा चीफ जस्टिस नी जेकर टोटल नंबर अफ जाजिस लगता ता तुसी चौंती ही कहना क्योंके टोटल नंबर अफ जाजिस दा मतलब sector उने नहीं लिखया, only नहीं लिखया तवया तो चीफ जस्टीस दिया नू काउंट कर रहा है तो टोटल नंबर ओफ जजीजेड़े, उचांती है, जच तेती होगे तो आड़े चीफ जस्टीस दिया हो गया, राइट होगया इस तो बाद जेकर आप इन्न धी कॉलिफ्केशन दी गाल करी। सो कॉलिफ्केशन बहुत कहा है ता कॉलिफ्केशन जेकर इन्न धी आप देखी जाभे। सो सुप्रीम कोट ता जेकर तुषी जज बाननागा तूर्ट कोलिफिकेशन था की होनाई चाहिए थे जाहिए था क्वलिफिकेशन था था की होन Kinida मेरी पपाई हैं तुर्ट 9ी गरी identified हूनाई experience होना चाहिए दास साल दा experience होना चाहिए तो अड़े कोले as a वकील ते जाहां फर कील तो अड़े कोले जाहां फर है का पाई 5 साल तुसी जज होना ही चाहिए दियो as judge in supreme high court in any high court ते आन दिनाल में high court बोल रहां का district court नी subordinate court नी शैशल court नी सर्फ high court high court दा तो अड़े कोले 10 साल दा वकील गिरी दा experience होना चाहिए दा जहां तुसी पांस साल judgment judgment कीती हुए यानि judge रहे हों तो तीसरा सब तो important जेना की होना ही चाहिए दा जेना की होना ही चाहिए दा के तुसी साल दा experience किनने ही वकील होन की हरेक ही कादू मैं supreme court दे जाज़बान दा हकदार है अले जी बहला अच्छा पांस साल दी judgment हरेक बहुत जाज़ होन की जिदे कोले 5 साल दा experience हो गया होगा तो ओ भी कहुगा की मैं ता supreme court दे जाज़बान साकदांगा बट नहीं है में नहीं होद याणि कि जो कर आप ऐन दी appointment दी गाल करिये ता appointment एनसी कौण करदागा प्रेजीडेंट ही करदागा appointment एन दी कौन करदागा president है करदा president एन दी appointment करदागा right so 4 दी नाल दी नाल दी नाल दी नाल दी नाल रिवीजन 4 दी नाल दी नाल रिवीजन so मैं article तो आनू 104 कराया 104 दे विच नंबर ओफ जजीज कीया तो आडे 4 दी चांती है 4 दा मतलब 3 पलस 1 तो आडे होगे number of judges right उस्तो बाद मैं qualification दी गाल लगीती है so qualification 10 साल दा experience as a judge in high court जा 5 साल दा तो आडे कोड़े होना चाहिदा 10 साल दा experience तो आडे कोड़े होना चाहिदा वकील दा 5 साल दा होना चाहिदा तो आडे कोड़े as a judge in any high court right याणी आप collaborators twice एक पर पर जदो supreme court दे जज्जां दी supreme courtिदी जड़ी appointment कारनीया याणी आप तेती पलस एक पढ़ दिया हुण पहलाद में तो नो Chief Justice of India दी appointment दास देना, Chief Justice of India दी appointment President करदागा and Chief Justice of India हुदा काउने, जड़ा आहा तेतिया, एनना दे विच्छो Senior Most Senior Most तो अड़ा Chief Justice of India बढ़ जादा, जे कर मानलो, Absence हो ज़े Chief Justice of India, ता में Senior Most ही आउगा उनना तेतिया चो राइट है दे पर मैं दस हूँगा, पहला आप सुप्रीम कोट दे जज्जा दी appointment बारे गाल करिए, ता सुप्रीम कोट दे जज्जा जड़े appointment किते जादिया, क्यमे appointment किते जादिया, President ही पौएंट कर्जूगा President पौएंट कर्जूगा mix लगा नहीं समझ लगया, समझाओने तेया आङनों ती नाले इस चीजनु समझ लगा मानलो आओ एक हाईकोट है Punjab-Haryana-Hią cópth कहल हài Punjab-Haryana high court कहल हो आथो आड़ी मानलो Supreme court है राइट आत वाड़ी सुप्रीम कोट है, होना पंजाब हर्याना हाई कोट दे विच एक वेल एक्सपीरियंस्ड प्रेजिडेंट दे निगा दे विच दास साल दे एक्सपीरियंस अवकील गिरीद है तो यानि के सुप्रीम कोट दे जाजबान दी क्वालिफिकेशन होना इधी अपॉइंट मेंट करनी है सुप्रीम कोट दे जाजबास दी जदो पॉइंट मेंट करांगे ता प्रेजिडेंट अगिया होगा भी प्रेजिडेंट कोगा मैं करूंगा प्र सलाल होंगा मैं सुप्रीम कोट दे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया दी एस हाई कोट द बंदे नूँ जेकर सेलेक्ट करनागा तो उधे हैड तो पुछा जाओगा वी थोड़ा बंदा ठीका पाई राइट इस तरी किनल याद कर साकते ठीक है आट वाड़ी सुप्रीम कोट जित्ते याणि कि तुसी कहलो भी व्या करो नागा आख वाड़ी सुप्रीम कोट जित्ते उन्ना दा हेड हो गया Chief Justice of India थे एक हो गए President, यानि वचोला कहलो। यानि आइ ए वचोला हो गया। और यानि मतलना मतल萬 वचोला कहूगा, पाई, मैं था व्या करा दूगा। यानि व्याा निज उसकाटा है क्यालो। वचोला था व्या च veo mirrors और Chief Justice of India, यानि कुड़ी दा पत्पा, ते मुंडे दा पापा, हुन बाप्पु तो ग्रांटी लोगा Chief Justice of India, जाहां कहलो वचोला, वचोला ग्रांटी लोगा, वचोला प्या होया ता बाप्पु क्या लोगा, ता वचोला ग्रांटी लेंदा High Court दे पापे तो, यानी Chief Justice of High Court, कि पाई थोड़ा मुंडा ठीका असी उ जबनोनागा, राइट आशो एह चीज जरूर गौर करनी है, सो कहन न मतलों जेकर आपपा अपोएंटमेंट दी लोगाल करिये, जेकर आपपा अपोएंटमेंट दी लोगाल करिये, ता अपोएंटमेंट जड़ी हो हो, तैन यान नल होंदिया, सो याद रखनागा, President, Chief Justice of India and Chief Justice of High Court, होन तेती जड़ी होंदिया, ता एता हैनी भी एक कोई High Court दे विचुलेले, जड़ी High Court दे जाओंगे, ओस High Court दे Chief Justice of High Court तो आड़ा, यानि के सलाकार हो जुगा, President, राइट हो गया, सो एह बहुत चीज इंपोर्टन बनगी, होन आपएंटमेंट दी गल कर लेने, र रमूवल दी, रमूवल दी गल कर लेने, हुन रमूवल दी जड़ी गल करांगे, ता रमूवल वास्ते President आओगा, President आओगा, यानि तलाक हो रहा है, पहला आप व्याक इता पोइंटमेंट करती, यानि रमूवल दा मतलब तलाक हो रहा, राइट, ता President आओगा, जेड़ा रमूवल दी, ता रमूवल दा हो रहा, लुद आओगा, ता रमूवल दी जना जीड़ी है, थापोइंटमेंटमेंटैंटमेंटमेंटरिषा ता रमुदुआ ॕप किक केल रहा है, भी जोगोर कर दो, मतला सबस्तीं हो रहा, पमूवल दी, टा Михाड सथापपा, ता हमूव जो भी है, थीका, सव चीफ जस्टिस आफ इंडिया फ्लस चार जाच, सव कहन है, किया के रमोवल वास्थे प्रेजिडेंट, प्लस चीफ जस्टिस आफ इंडिया, प्लस चार, राइट है, होन तो सिए, ना के दो भी सर हाई कोड़िए जेडी, हाई को ले आ गया शीगा, क्य पाई उन तु बदल गया तु उन आया हो गया ए ताजी ताजी एक्स्पीरियंट सा कईवर ही हो जानदा ठीक है सो कहन दा मतलब किया के प्रेजिनेट चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया प्लस चार जाने एट इज डटेल बनेगे राइट हो गया तु आर मूव करना ता प्रेजिनेट ते क्लीजिम होगा क्लीजिम देविच पांच जाज होंगा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ते प्लस चार जाज राइट सो एहे तु उसी गौर करके पढ़नागा सो अपा पूरा कम्पलीट कर लिया आर्टिकल एकस चोवी सट्रक्चरी दी पढ़ लिया अपा एदे विच आपा कीपड़े है सब तो पहले है कि पाई किनने जाज होंगे चोंती जाज होंगे राइट तेती प्लस एक होगा राइट नाल दीनाल रपीट करनागा राइट सब्सक्राइट नाल दीनाल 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 लग रही कार दूर दूर तकनात्था नी पार्लिये मेंट कोई पावर नी bashkov or supreme court जड़ा होएज भ Riley man कोई नितागरी ऊथे नहीं चाल साथागी होंगे बहुत इन परिफ राइट होण्पा हां त्रकान अपार अंतन गुंव एनानों तो यह दितती हां आग तो यह can do जो विया, जो विया, छोटिया भगईरा सारा कोश एधे वच लिखा हो य पाई भी तो आ आनू की प्रिलेज देती है यानिके सरकारी नवकली लग यह कित रिके देना रड़ तो आनू की कोश देता जाओगा सारा कोश एधे वच्छा राइट है नो करबार किया, पेट्रोल दा खर्चा, फलाना खर्चा, गड़ी बगएरा, सारा कोश थी मिल दा है, नो आर्टिकल पच्ची यानि के इना दी सेलरी, अलावाण्स, प्रिविलिज यानि के जो ऐसो अराम दी जन्दगी होंदी सारा कोश आर्टिकल पच्ची दे नो ऐसो आर्टिकल पच्ची हो गया, अस्तो बाद, तीसरा, आर्टिकल एकस्ची, अर्टिकल एकस्ची ते आर्टिकल एक्सो ठाई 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 ते आर्टिकल एक् इनना बोल बोल के ना प्यास लगन लगें दिया चलो खार ठीक है? So article 16, article 16, article 16 ये दे बरे अपगल कर दिया कि गल्ला बाता ने पाई article 16, article 16, article 16 दिया So article 16 to start कर दिया बहाग ज्यादा important है जेकर तो अन्हों article 164 ते 25 सामज लागया अन्हों और तो आर्टीक लेखिए दे मेचे बहाँ आर्टीक लेखिजजचे अमोल जेकर दिया Article 164 कार्दा कार्दा अपव्यंट मेंट धी सामज़ दिया आर्टィकल 165 अज्यादी अपवयंट मेंट धी सामज़ कर्दा कर्दा और कि दिया कर्दा कीदी है एपोईट मेटंच हुए एपसेंट है तां फेर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन होगा एसेंट रही हो सकता तो chief justice of India जेकर बबमार हो जे absent होवे किसे भी वजा करके किसे भी वजा करके absent होवे ता acting chief justice of India चुर्ण आ जाऊउगा तो उनू भी appoint करूगा उनू भी करूगा appointer president तो एह केडा article आ आ आर्टिकल 126 ते प्रेजिनेंट जुदो अपोइंट करूगा, प्रेजिनेंट जुदो अपोइंट करूगा, तक के में करूगा, सीनियर मोस्ट जाज, सीनियर मोस्ट जाज, यानि जो सीनियर मोस्ट जाज होगा, होन सीनियर दा मतलव सिर्फ एह नी हैगा के उमर देवेच सीनियर, हो जाल्ट वगर अच्छा होगे यानि कि जीदा कहलो भी एक तरह नालब टावर जादे हों दिया जीदी senior most जाए जड़ा सिनियर पता लागया जड़ा मैं कुछ कहना चौना का जड़े अपा तेत्ती पला से एक पड़ेया गा यानि आज एका हे एपसेंट हो गया राइटा एनना तेत्तियां देविच्छो ही एक बनुगा चीफ ज़स्टिस ऑफ इंडिया जीनों अपा कहांगे acting चीफ ज़स्टिस ऑफ इंडिया एक्टिंग दा मतलब एक्टिंग कर र चिफ ज़स्टिस ऑफ इंडिया दी गाल कर राइट अज़ी एक्टिंग चीफ ज़स्टिस ऑफ इंडिया जी ज़दो सुप्रीम कोट दा जड़ा चीफ ज़स्टिस ऑफ ऑफ संट हो जी राइट अपने आजिंईुल अप्रक्स केयों अनल न चाहने ठीम्हूँञी से इन्ग केयों of the ऑपने कीषिय होल्जा में AaricatePlus से जिंडेने मिला। अशन होने की ने, और्कल 103 प्रेशियों अपर करने अधिकल 126 ने एता कहता कि जेकर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अपसेंट होगे ता की कार साकते हो एक जेकर पाई मेरी गालना सुनू तुसी कहने भी तेती पलास एक होने चाहिए देया चलवा एक उडगया इनना तेतियां चो कुई ना कुई आप एक करा खले पर जे मानने अधिकल 129 ने ठीट चुनू कौन चुनू गा प्रैजिडेंट ही प्रैजिडेंट ही प्रैजिडेंट ही प्लास होगा नाल एदे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया प्लास जेड़ी हाई कोट् विच्चों ले रहे हैं जजनों ओस जजदा फेर व्या हो गया Chief Justice of High Court राइट पर हुण एथे किया High Court कोले थोड़ी एनिक पावर दिती जान दिया कि High Court आव दे जजनों देना चाहे जान ना देना चाहे तो High Court कोले पावर हों दिया राइट यानि जेकर मानलो आय कलो वी आहा पंजाब रेना हाई कोट है पंजाब रेना हाई कोट देवेच पहला ही कोई ना कोई मानलो आय कलो पंजाब रेना हाई कोट देवेच जड़ी appointment हुण दिया गी पंजाब रेना हाई कोट देवेच एक चीज होर बहुत इंपोटेंट एक चीज होर बहुत इंपोटेंट चौंती जड़े नंबर अफ जज्जा एनना नूट डिसाइड कॉन करदागा, पार्लियमेंट डिसाइड करदागा, पर जे कर अपा हाई कोट देविच नंबर अफ जज्जी दी गल करिये, तहें वेरी करदागा, ओस स्टेट दी जन सांख्या करने, ओस ते डिपेंड करदा जिनने यूपी बहुत बड़ी जान सांख्या, राइटा तो थे नंबर अफ जज्जी बहुत होंगी, तहें कॉन डिसाइड करूगा, कि कैसा हाई कोट देविच किनने नंबर अफ जज्ज होने चाहिए प्रेजिनेट, बहुत इंपोर्टेंट कॉस्चन है ते आन दिनार, त्या आज देना आल गाल सुण जड़ी जज्जा सुप्रीम कोट देवेच उना ती जड़ी गेंटिया कॉन नरदार्त करदा, पारलिमेंट, इसे करके पहला कती जाजसी हूने चौनती करती, पहला कती सी गे, अपना करते चौनती ते T1 प्लस 1, पारलिमेंट ने कीते है, पर जेकर अपना हाई कोट देवेच नम्बर उख जज़िज़ दी गिंटियां दी गाल करिये, ता प्रैजिनेट पॉइंट करूगा, प्रैजिनेट पॉइंट करूगा और प्रैजिनेट निर्दार्त करूगा ऊसारी चीज़ा, राइटासु मेरे साहव दिन तुस यह चीज मेरेन हाई कोट है मिट त्न देविच्र मानने लोग पांच ज़ाज बुदगा, पांच जयज किसे पासे चलेगे साहिए ऐ हुदा गरें हाई कोट धुद्ध पांच ज़िज होज संद हाब म हाई कोट धुदulen मेत करा मी थृट संद होज संदन ज़िज सु०ा रिए प्र् dig बेहर – खोड़े चलाऑगा, बेहर खोड़े चलाऑगा, सो जेडी स्टेट क्या दोगी हां सात्यो लेलो, सात्यो लेलो फिर ओस ल्मड़तह लें, सट्व हकोट Onunा जीफ जलाओ प्लस चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया त्हल गई है तो अहत तुग थो तुभी हिंगा Article 206, Article 206, Article 216, Article 206, Article 106, Article 206, एक नाल कोर्रोलेट कर दिया, अपने वहर कीती कि एकर Chief Justice पैंट हो यह तो आपक्याच्टिग Chief Justice ऑफ इंडिया सिनेर मोस्ट जजनू बना साकते हैं एता गयल निबढ़गी यानि के जड़ा एक कायब सेंट होजी अच्छा आठीकल एकसोचाई के चेंदा भी जेकर तेति यानि अड होक जजी आपनों रखने पहने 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 यानि या तेतियां देवेच्छो जे कोई गयब होजी अड माननलो तो उसी अद होक जजीज रखने है, जेडि आपा गाल कीती सी, जेडि आपा गाल कीती सी, भी आहा हाई कोटा, आहा हाई कोटा, भी थोड़े कोले जज हैगा, थोड़े कोले जज हैगा, थोड़े कोले जज हैगा, एमें चाहिए गए, राइट, ते माननलो पांच पांच जाज आपनों मेली नी सके, माननों पंजान विचो दो मेले, माननों पंजान विचो एक मेले, माननों पंजान विचो चार मेले, माननों पंजान विचो कोई भी ना मिले होवे, जांक कोई एपसेंट फिर भी रहा है, आपनों ना मिले, पूर्ती ना हो सके, ता फिर आ रेटायर हों दिया सुप्रीम कोट दे विच्छों फिर उन्हानों सद्या जांदा के पाई आओ हेल्प करो सानू अड़ॉक बेसिस्टे तुसी चाही दियो राइट फिर रेटायर दे जज्जानू बलाया जांदागा सो किन्ने सोन ए तरीक के दिनल अच्छा तनकाहत ऊही म अनिन गया जड़िया एक्चोल दिवेचे सुप्रीम कोट दे जाजी दी तनकाहत हों दीया यह नहीं हागा के तुसे ठेक देदा आर्ट तो तो भी तनकाहत होगी तनकाहत अलावंवेंसर सारा गुष ओल ही होगा राइट, सो मेरे साव दिनल तुसी ये चीज़ा सामजगे होंगे, एक वारी जाल्दी जाल्दी ये रवाइज कर लो, क्योंके बहत्रीन टांक दिनल जेकर पढ़ना तो पढ़ना एससे त्रीके दिनल चाहिदा, पता लाग्या होगा नाल दिनल आर्टीकल एक्षो पच्ची तुन खाहां अलावएंचिज, सैलरी, पैंशन जेकर आपा गाल करिया एक्षो चौवी दी, ये तो आड़ी सुप्रीम कोट ली सट्रक्चर होगी, आर्टीकल एक्षो चौब्बी, राइट चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया एपसेंट हो गया त आक्टिंग बनावना पाउगा, आर्टीकल एक्षो स्ताई आडघो बेसिज्ते जाज रखने हां, आर्टिकल एक्सोठाई चेकर जाज्जापन अड़ोख बेशेशते नहीं मलते तर टैर जज्जानू अपीर कारने के पाई आजो एननी स्ट्रक्चर सामझे लागी सो आ हुंदा स्वाध पढ़ाई दा राइट एसे तरीक के दिना पढ़ना चाहिए अपा एनना दी जुरिस्डिक्शना दी गल करांगी उस तो पहला नोट सा बरिया पजान कर लेने क्योंकि बहुत इंपोर्टेंट नोट सा जड़े के इंपोर्टेंट बन दिया राइट चलो सुप्रीम कोर्ट तो आड़ी हाइस्ट जुडिशल फर्म है एंड फाइनल कोर्ट ऑफ अपील यानि तुसी आए कहलो भी जेकर डिस्टी कोर्ट देवे तो आड़ा केस चालदा है फिर तुसी हाई कोर्ट जा साकते जेकर तो आड़े अंगेंस्ट कोई फैसल आजे ता of the Constitution of India and Article 24 तो लेके 170 तक अहे आउन दागा ठीक है? So एदे बच आप आप आठी Compositions बारे पड़े सारा कुश कर देयां, सारी गल्ला बता जान देया, जरिस्टिक्शन बारे जान देया, उनना बड़े आप सारे इंचे ज़द जान देया यानि आर्टिकल एक से चौवीतो लेक एक सो ठाई तक का पे दी कमपोजिशन बारे जान दिया, उस तो बाद आप पा जुरिस्डिक्शन अफ दा सुप्रीम कोर्ट आफ इंडिया बारे जान दिया, जीदे बच एपिलेट आ गया, ओरिजिनल आ गया, रेट ए सुप्रीम कोट कोड़िया यानि की हैंky different different types of jurisdiction, डिवा एड्विक्शन राइट हो गया, सुप्रीम कोट इस विच चेशन एपिलेट कोट, अपिलेट कोट नान तो ही पतालाग रहागा, एपिलेट नाम तो ही पता लाग रहे है कि हाइस्ट तुसी अपील सुप्रीम कोर्ट ते वेची कार साक दियो So that is called जडी में आफ स्ट्रक्चर बनाई है एक जरिस्डिक्शन तो अनू हुनी पता लागी एपिलेट जरिस्डिक्शन आही हुन दिया Supreme Court कोड यह पावर है कि ओहो केस नू one high court तो another high court ट्रांसफर कर साक दिया Even from one district to another district court याणी Supreme Court कोड इसारी पावर हो किसे भी court नू, किसे भी court केस नू, किसे भी court केस दिया तर्छां अए डी केस त्रांस्फर कर साक दिया The Supreme Court has the power of constitutional review, judicial review जूनु आपsky ने है तो जिनेशल रिविव फैसले नूँ चेंज कर साक दिया, जेकर उनु लगदा कि एह फैसला गालता तो उनु चेंज कीता जा साकता, जा फिर उनु नल एंड वएड करार भी देता जा सकता है, यानि के भी एह एह चैंसला पाई ज़रा गुश्च, नल एंड वएड करार दिय एपन थे पड़ दे पाई ज़रा पड़ दे उह पड़ दे शेलरी बारे, आपने हुनि 10 केटे सो अल्टर सेलरी बारे ज़रा हैगा आटीकल एक्सो पच्छी वच्छा, इंडीन कोंस्टिचूशन लीवज इट टू इंडीन पार्लेमेंट तो इनदे पार्लेमेंट तो डि भी नहीं ला साकती, कोश भी नहीं कर साकती, इनना नो तन खा, इनना दी मिलनी ही मिलनी आफ्टर अफ्टर अप्वेंटमेंट, राइट होगे, होन अपा पड़ देजी, सम इंपोर्टेंट पोईंट्स आफ सुप्रीम कोट, जड़े तो नो आम तोरते पे प्रद विच कोश एमेल चीफ ज़स्टिस, राइट होगे, सो कहन दा मतलब किया के, सुप्रीम कोट वाज ज़स्टिस, फातिमा भीवी, एक कोश्चन बहुत बहुत बार पुछा यांदा, 1987 देवच ए तोसी याद रखनागा, पहले वो मैंने जजा सुप्रीम कोट देवच, अड़ होग जड़े अड़ होग बेसिते जाज रखे यांदेया, आर नौन सुप्रीम कोट जाज, ओविसली कर ला, राइट, हो सेट इन दा सुप्रीम कोट, वें देर इस लैक ओफ कोरम, तु प्रफार्म दा ज़स्टिस, कोरम दा मतलब क्यों दा का, कि जिननी, एक्शल दिवेच्च जड़り सेट्ट्पवनेफिकसट्फाइशन चाहिए, तुसी जदो फारं पार देऊं, तो अनौन पुछ्छह सेट्पा दे heck ke election किया तुसी yes कर देऊंगे, जदो तुसी घरम बादेऊ, सो कैन दा मतलब, जड़िक क्यों दा जड़िकशन पूरी कर दा, जां किसे केस करन वास्ते प्रफॉर्म करन वास्ते ओधे नंबर ऑफ जजीज दी गंतिया जडी आप तेती पलस एक पड़िया ओहो गंति पूरी होनी चाहे दिया राइटा जेकर पूरी नहीं हागी ता अड़ॉक ते अड़ॉक बेशिज ते जज रखे जान दिया छो अड़ॉक जजीज बाइट गोईटन वाइट राइटा प्रफॉक टोउट जडी पूरी अड़ॉकल प्रफॉकल टोउडॉक्थे ते नाला खार पॉडॉक्टाव तो तुषी जजस्टीज नू ले रहे हो एंग जडी हाइक तुषी जजनू ले रहे हों छीफ जचीज can be appointed as ad hoc judges who are qualified to be appointed as the regular judge of the supreme court obviously the chief justice administers the oath in front of the president so 100 चुक समाग मां president दे सामने हुदागा the first chief justice of India बहुत वार question पुछा जान्दा याद रखना उन्नी सो पन्याक बंजादा वेच्छा आच जे कनिया है पहला chief justice of India हो गया दाशो अस्वर्टेस्ट ट्रियोर शोर्टेस्ट ट्रियोर जिदा सब्च तू काट टाइम रहागा फोर के एन सेंग, के एन सेंग दा रहागा, the longest tenure जी दा रहागा, ओह रहागा जी वाईवी, चंद्रा जो, right, so याद रखना का चंद्रा जो, right, so याद रखना, the longest tenure, shortest tenure and first Chief Justice of India, H.J. का निया, याद रखले ना, के एन सेंग, the shortest रहागा, right, and वाईवी दा, एंड वैसे भी याद राखते हो, के एंड तो याद राखते हो, के एंड पहला आयां दिया तो shortest हो गया है, वाई वी बिल्कुल अल्फाबेटिकली बिल्कुल एंड ते हो दा, राइट सुए दा मतलो longest है, याद राखते हो, राइट क्योंके के आजड हो 11 नमबरतिया आयां याजड हो पच्ची नमबरतिया हो दा, तो अबजली गरल हो बाँट टाइम तक, ये स्तरी के लिए याद कर साकते हो, होना पहला पहला दी जरिस्डिक्शन दी गयाल कार दे, जरिस्डिक्शन जो आप पढ़ांगे, तो एकता तो अड़ा हो गये रेट जरिस्डिक्शन, रेट जरिस्डिक्शन की हो दागा, जिदे बेच्च, फंडामेटरल राइट दा जेकर वाइलेशन हो जे, तो अकोर्डिंग टू आर्टिकल बत्ती, तुसी सुप्रीम कोट जा साकते हो, यानि फंडामेटर राइट दा वाइलेशन हो या नहीं, तो तुसी सुप्रीम तक, राइट हो गे, तो एह होगी तो आड़ी रेट जरिस्डिक्शन, रेट जरिस्डिक्शन, फंडामेटर राइट जेकर वाइलेशन हो जे, फंडामेटर राइट तो आड़ा ओंदा पार्ट थ्री देवेच, पार्ट थ्री देवेच, राइट हो गे, चलो, इस तो लोवर कोट तो सुप्रीम कोट जा साके दिश्टी कोट ने फैसलास नाया थो नो नहीं पसांद आया, हाई कोट देवेच अपील कर दो, हाई कोट देवेच पसांद नहीं आया था तुसी सुप्रीम कोट जा साके दो, बट हाइस्ट अथोरटी सुप्रीम कोट कोले सुप्री राइट रेट्स भी पांच तरांदी हुनिया आप पंजाद रांदी रेट्स पढ़िया हुनिया मेरे साव नहीं तुसी सारा ने पढ़ रखिया हुनिया ता अप्पा हुन ओरिजिनल जरुषिक्षिदी गल कार दिया तो नुँ पता के जिड़ अपना इंडियो फैडरल स्ट्रक्चर है बहुत सारी या या देवीचा स्टेटां बहुत सारी स्टेटां राइट सारी स्टेटा एक दूसरी नला कनेक्ट कार दिया याणि के ड्वीजन ओफ पावरा पाजिनू कैने याणि जेकरा हां सेंट्र है जेकरा सेंटर आ एद यह पावराने डिवाइड केता होया राइट याणी सेंटर को यह जिनिये पावरा mergedगी सेंटर श्ट्रोऊ और सेंटर श्ट्रोऊ टा इसे करकेया आपा कैन य। कि आपना इंडिया कवासी फेडररल स्ट्रक्चर ओ ढा मतलiern किया कि PowerPoint है घईपिश्ण फीन 六 फॉवड़तोνα के और राइटाँ फैना के रिंद सेंट्रेस्ट जैपिश्ण च्रूँगा original jurisdiction रहें, यानि original jurisdiction means that certain types of cases can originate with exclusive jurisdiction of supreme court only, the supreme court only, the supreme court has original jurisdiction in dispute between center and one or more states, याता हुन federal structure यानि के विगड़ जे, federal structure किया, center ने states नो power divide कर रखिया, center धी आव धी power divide, पर जेकर जाता center ते किसे state ना पंगा पाए जाया, यानि के मानलो जुमें center देविच बीजे पिया, पंजाब देविच गांगरेस हा, दोना देविच डिस्प्यूट होगा ता कौन सो जाओ supreme court, जाँ पंजाब दा हर्याने ना पंगा पाए गया, बिहार दा यूपी ना पंगा पाए गया, यानि दो या दो तो वद भी state ना हो सागदिया, जे कर उनना देविच डिस्प्यूट होगा ता original jurisdiction supreme court, यानि के उनुट सुल जाओगा, so dispute between the center and one or more states, dispute between the center and any state on one side and one more state on the other side, राइट होगा, यानि center हो सागद ता दो हो स्टेट हो सागदिया, dispute between two or more states, राइट होगा ता original jurisdiction र राइट होगा, इस तो बाद आगा जी, appellate jurisdiction, appellate मतलब appeal, appellate jurisdiction means that appeals against judgments of lower courts, ओदे against appeal करने के सानुफैसला पसांदनी, can be referred to the supreme court as the supreme court is the highest court of appeal in the country, इस तो उत्ते तुशी कोशनी कर सागदी, advisory, advisory jurisdiction ना मतलब सला, advice दा मतलबी सला देना होंदा, सो एह की कर दागा, it refers to the process, where the president seeks the courts, यानि president सला लेंदा supreme court दी, on legal matters, advice दा मतलब, सला, सला काँ लोगा, president, and president asks for advice from the supreme court, the court is duty bound to give it, however it is not binding on the president to accept the advice, होन सला लेली, येदा मतलब येन हैगा, कि जेकर तो अन्नु बाँ देती, मैं बाँ मतलब, तो अन्नु में हाथ देता, ते येदा मतलब येन हैगा, तुसी बाँ फड़लू, right, सु कहन, काफी याणी येवे कर दे न, वुजी मैं कहन दें, सार जी, fees cut कर दो, असी course लेना, सार जी, fees cut कर दो, उन्नानु माड़ी जी, मानलो, गुंजायस कर वी दित्ती, तो एक होर लिया होंदे, सार जी येणू भी कर दो, right, तो येवे नहीं हो सागदा, न, possibility नहीं सु कहन दा मतलब किया, कि पाई, प्रेजिडेंट सला जरूर ले साकेदा, अडवाईज जरूर लगा, लीगल मैटर देवेचे सुप्रीम कोट दी ले साकेदा, पर सुप्रीम कोट ये थोड़ी कहोगा, वी सला ले दी, तो पाई हों तु मान न दी, ता, not bounding, right, होगे, सो म घ्रिस्डेक्शन बारे पुछा जान्धा गा, जे में ओरिजिनल जरूर इस्टेक्शन ले बेच, पुछा गया, बहुत बारी, कॉप्रेट वेच्ट जड़ा अपना, कॉप्रेटव इंस्पेंट्र द़ पेपर500 हुता, यां सु ए थो, पाईटब्ये कोट दा पेपरे हों पुच्छा गया हो किसना किसी दिमेच सो मेरे साव दिनल तुसी सामझ गे पाई सो एह बहुत चीजे इंपोर्टन बाण दिया सो एसे तरह दे श्याशन देखन वास्ते आओ आप मिलके पढ़िये सो थैंक्यू वेरी मच बाबा महिल करें चारदी कला चरो इसे तरिकना पढ़ देर हूँ बाई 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 टेक केर